हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम NEET previous year question solve करेंगे moving charge and magnetism पर बेस्ड। तो स्टार्ट करते हैं। An alpha particle experience a force of 3.84 into 10 power minus 14 Newton when it moves perpendicular to magnetic field of 0.2 Weber per meter square. Then speed of alpha particle. तो देखिए इस क्वेश्चन में जो गिवन है उसको हम लिखेंगे। गिवन ये फोर्स दिया है F is equal to 3.84 into 10 power minus 14 और जो magnetic field की वैल्यू दी है B is equal to दिया है 0.2 वेबर पर मीटर स्क्वायर और यहाँ पर अल्फा पार्टिकल है तो चार्ज 2e के इक्वल हो जाएगा और ये e की वैल्यू होती है 1.6, तो 3.2 इंटू 10 पावर माइनस 19 कूलाम ये चार्ज की वैल्यू होगी। अब परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं तो ये थीटा 90 डिग्री होगा, तो यहाँ पर F M is equal to जो हो जाएगा फोर्स, जो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू होगी ये F M ये QVB के इक्वल होगी। तो यहाँ पर वेलोसिटी यानी स्पीड निकालना है, FM की वैल्यू पुट करेंगे, magnetic force 3.84 into 10 power minus 14 is equal to Q की वैल्यू 3.2 into 10 power minus 19, V हमको फाइंड करना, magnetic field की वैल्यू 0.2 है। तो यहाँ पर इसको डिवाइड कर देंगे तो ये वेलोसिटी आ जाएगी 3.84 into 10 power minus 14 divided by 0.2 into 3.2 into 10 power minus 19। तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो 10 पावर माइनस 19 ऊपर जाएगा 10 पावर 14 में, तो ये 10 पावर 5 हो जाएगा प्लस का, और ये 3.2 में जो हम 0.2 को हम लिख सकते हैं 1/5।
तो देखिए यहाँ पर हम 3.2 से डिवाइड करेंगे 3.84 में तो ये 1.2 हो जाएगा और ये 0.2 से डिवाइड करेंगे तो ये पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। 2 का 12 में डिवाइड करेंगे तो ये 6 into 10⁵ metre पर सेकेंड, तो इसका ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा 6 into 10⁵ metre per second, first option correct हो जाएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में SI unit of magnetic flux is, तो मैग्नेटिक फ्लक्स की जो SI unit होती है वो वेबर होती है, तो इसका ऑप्शन करेक्ट होगा सेकेंड, ये वेबर होगी SI unit magnetic flux की। देखिए the vector form of Biot Savart law for a current carrying element, तो जो वेक्टर फॉर्म होता है biot savart law का, vector B is equal to mu naught I vector dl cross vector R divided by R square, तो ये फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, ये इसका फार्मूला होता है। अब इसके बाद देखिए if an electron in magnetic field with its velocity pointing in the same direction as the magnetic field then, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक magnetic field में एंटर करता है v velocity से और ये magnetic field की डायरेक्शन में मूव करेगा, तो वेलोसिटी जो होगी इलेक्ट्रॉन की वो चेंज नहीं होगी। क्यों नहीं चेंज होगी? तो देखिए यहाँ पे हम ये इसका डायग्राम बनाते हैं, ये हम magnetic field लाइंस लेते हैं इस तरह से, magnetic field लाइंस हमने इस डायरेक्शन में ली है, वेक्टर B, और जो चार्ज पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन वो भी इसी डायरेक्शन में मूव करेगा, ये वेलोसिटी होगी। तो जो मैग्नेटिक फोर्स होता है Fm is equal to होता है QVV sine theta. यहाँ पर जो थीटा की वैल्यू है वो 0 डिग्री है, जब थीटा 0 डिग्री होगा तो साइन 0 की वैल्यू 0 होती है, तो Fm की वैल्यू 0 हो जाएगी। जब कोई फोर्स नहीं लगेगा चार्ज पार्टिकल पे तो ये इसकी वेलोसिटी जो है वो चेंज नहीं होगी, तो the velocity of the electron will remain unchange. Fourth option correct हो जाएगा। अब देखिए next question, is circular loop has a radius of 5 centimetre and it is carrying a current of 0.1 m magnetic moment. तो देखिए इस क्वेश्चन में हमको magnetic moment फाइंड करना है, तो जो वैल्यू गिवन है उसको लिख लेते हैं। गिवन Are radius जो दी है ये 5 सेंटीमीटर दी है, इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे 10⁻² मीटर हो जाएगी। आई की वैल्यू 0.1 एम्पियर होगी और magnetic moment M हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पर magnetic moment ये M is equal to NIA का फार्मूला अप्लाई करें तो N की जगह 1 पुट करेंगे, I की वैल्यू 0.1 और एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। यहाँ पर R की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये 0.1 3.14 और ये 5 सेंटीमीटर है तो 5 इंटू 10⁻² का स्क्वायर करेंगे तो 0.314 और यहाँ पर 5 का स्क्वायर करेंगे 25 इंटू 10⁻⁴ हो जाएगा। और इसको हम सॉल्व कर लें, मल्टीप्लाई कर दें 25 को, तो ये हो जाएगी वैल्यू 7.85 इंटू 10⁻⁴ एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा फोर्थ, तो फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अब देखिए next question, an electron is moving in a circle of radius 5.1 into 10⁻¹¹ metre at a frequency of 6.8 into 10⁻¹⁵ revolution per second. The equivalent current is approximately. तो देखिए इस क्वेश्चन में हमको जो गिवन है उसको हम लिखेंगे, ये गिवन रेडियस are की वैल्यू 5.1 इंटू 10⁻¹¹ मीटर दिए, इलेक्ट्रॉन है तो Q की वैल्यू 1.6 इंटू 10⁻¹⁹ कूलाम हो जाएगा और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू 6.8 इंटू 10⁻¹⁵ रिवोल्यूशन पर सेकेंड दी है। तो यहाँ पर हमको करंट फाइंड करना है, तो I is equal to होता है Q by T और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी जो होती है वो 1 अपॉन T की वैल्यू दी है, ये N is equal to होता है 1 अपॉन T। तो यहाँ से हम वैल्यू पुट कर देंगे 1 अपॉन T की, तो ये हो जाएगी Q की वैल्यू 1.6 इंटू 10⁻¹⁹ और ये फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है 6.8 इंटू 10⁻¹⁵। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 10 पावर -4 और ये वैल्यू आएगी 10.88। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी 1.088 इंटू 10 पावर -3। तो इसको हम लिख सकते हैं अप्रोक्सीमेट में 1.1 इंटू 10 पावर -3। तो ये करंट की वैल्यू होगी एम्पियर में। तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा थर्ड। अब देखिए इस क्वेश्चन में for the given current distribution the magnetic field at point P, तो इस P point पे magnetic field find करना है। तो ये फर्स्ट वायर में जो करंट है वो अपवर्ड जा रही है और सेकेंड वायर में भी, तो यहाँ पर magnetic field फर्स्ट वायर के कारण इनसाइड होगी, तो इसको हम B1 लिख लेते हैं। और B1 की वैल्यू जो होगी इसमें फार्मूला इनफाइनाइट लेंथ वायर का लगाएंगे, ये B is equal to होता है formula mu naught I upon 2 pi r। तो ये हो जाएगा म्यू नॉट I की वैल्यू 5 अपॉन 2 पाई are की वैल्यू 2.5 और ये डायरेक्शन इनवर्ड है। सेकेंड B2 की वैल्यू निकालेंगे तो ये म्यू नॉट I की value 2.5 divided by 2 pi into r की वैल्यू 2.5। अब इस वायर के कारण यहाँ पर magnetic field आउटवर्ड होगी। Net magnetic field P point पे निकालना है तो B is equal to हो जाएगा, ये B1 minus B2 करेंगे तो ये हो जाएगा 5 mu naught upon 2.5 into 2 करेंगे 5 पाई हो जाएगा minus 2.5 mu naught divided by 5 pi। अब यहाँ पर 5 पाई LCM लेंगे तो ये म्यू नॉट कॉमन हो जाएगा 5 माइनस 2.5, तो 5 से 2.5 लेस करेंगे तो 2.5 बचेगा, 2.5 mu naught upon 5 pi। इससे डिवाइड करेंगे तो 2 टाइम कैंसिल होगा तो ये वैल्यू आएगी म्यू नॉट अपॉन 2 पाई। ये P point पे magnetic field की वैल्यू आएगी mu naught upon 2 pi, direction जो होगी वो इनसाइड होगी, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सेकंड।
Each charge having Q by M equal to 10 power 8 coulomb per kilogram and with velocity 3 into 10 power 5 meter per second enters into a uniform magnetic field B is equal to 0.3 Tesla at an angle 30 degree with the direction of magnetic field. The radius of curvature will be। तो देखिए यहाँ पर ये हम magnetic field draw करते हैं, पहले जो वैल्यू दी उसको लिख लेते हैं। गिवन ये Q by M की वैल्यू 10 पावर 8 कूलाम पर मीटर किलोग्राम दी है और वेलोसिटी v की वैल्यू 3 into 10 power 5 metre per second. Magnetic field B की वैल्यू 0.3 टेस्ला दी है और यहाँ पर एंगल 30 डिग्री ये दिया है। देखिए ये magnetic field हम B लेंगे और ये वेलोसिटी, इनके बीच में एंगल ये 30 डिग्री है, तो जो magnetic field के परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा ये हो जाएगा v sin theta. तो इस कंपोनेंट को हम लेंगे तो रेडियस का यहाँ पर हम फार्मूला लगाएंगे R is equal to mv sin 30 upon QV लेंगे। अब देखिए यहाँ पर Q by M की वैल्यू दी और यहाँ पर हमें M upon Q लिखना है, तो M upon Q हो जाएगा 1 अपॉन ये 10 पावर प्लस 8 है तो इसको हम 10 पावर माइनस 8 लिख देंगे M by Q की वैल्यू। और ये V velocity दी है 3 इंटू 10 पावर 5 और sin 30 है, sin 30 की वैल्यू हो जाएगी 1/2। इसको इरेज कर देते हैं, ये 1/2 और अपॉन में b की वैल्यू 0.3, तो यहाँ से 0.3 में पॉइंट हटाएंगे, एक पावर 10 के ऊपर बढ़ जाएगी और ये 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा। 2 का 10 में डिवाइड करेंगे 5 हो जाएगा और ये यहाँ पर बचेगा 10 पावर माइनस 3।
तो ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 5 मिलीमीटर यानी 0.5 सेंटीमीटर are radius की वैल्यू। तो इसके लिए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा second. The value of work done for rotating a magnet of magnetic moment m by an angle theta with respect to magnetic field B is given by। तो देखिए यहाँ पर एक मैग्नेटिक डाइपोल को magnetic field में हम थीटा एंगल से रोटेट कर रहे हैं magnetic field की डायरेक्शन से, तो वर्क डन की वैल्यू कौन सी होगी वो बतानी है। तो देखिए जो W work done होता है magnetic field में जब हम डाइपोल को रोटेट करते हैं मैग्नेटिक डाइपोल को, तो इसकी वैल्यू होती है MB 1 minus cos theta के इक्वल। अब यहाँ पर देखिए इस तरह का कोई ऑप्शन दिया नहीं है, तो इसको हम cos theta को चेंज करेंगे, तो ये हो जाएगा MB 1 minus cos theta को लिखेंगे 1 minus 2 sine square theta by 2, ये हम लिख देंगे इसको। तो ये हो जाएगा MB और ये हो जाएगा 1 माइनस का 1 हो जाएगा और ये प्लस का 2 sine square theta by 2, 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा, ये MB तो ये 2 बाहर आ जाएगा, 2 MB sine square theta by 2, ये वर्क डन की वैल्यू होगी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा वो सेकेंड करेक्ट होगा। 1 ampere current flows through an infinite long straight wire. The magnetic field produced at a point 1 meter away from it is। तो देखिए इसमें इनफाइनाइट लेंथ के वायर के कारण 1 मीटर डिस्टेंस पे magnetic field फाइंड करनी है, तो जो वैल्यू गिवन है लिख लेंगे। गिवन I equal to 1 ampere दिया है और जो डिस्टेंस are दी है वो 1 मीटर दी है, और इसमें फाइंड करना है 1 मीटर डिस्टेंस पे magnetic field इनफाइनाइट लेंथ के वायर के कारण। तो यहाँ पर हम magnetic field का फार्मूला लगाएंगे, B is equal to mu naught I upon 2 pi r। ये इनफाइनाइट लेंथ की वायर के कारण होता है magnetic field. अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट करेंगे, तो म्यू नॉट की वैल्यू होती है ये 4 पाई इंटू 10 पावर -7, करंट की वैल्यू 1 है, अपॉन में 2 पाई इंटू are की वैल्यू 1। तो देखिए पाई से 2 पाई से 4 पाई हम डिवाइड करेंगे 2 हो जाएगा। तो यहाँ से जो magnetic field की वैल्यू आएगी B is equal to ये हो जाएगा 2 इंटू 10 पावर -7 टेस्ला। तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा थर्ड। अब देखिए यहाँ पे two infinite long parallel wire carry current equal current in same direction, the magnetic field at a mid point in between the two wire. तो इसमें दो वायर इनफाइनाइट लेंथ के लेंगे हम, ये इनफाइनाइट लेंथ के हमने वायर लिए हैं, ये दो वायर हैं पैरेलल हैं और इनमें करंट जो है वो सेम डायरेक्शन में है। तो ये हमने करंट इनमें सेम डायरेक्शन में ले ली है, सेम करंट दी है, तो इसको हम I equal current ले लेते हैं। तो इसके मिड पॉइंट पे हमको magnetic field फाइंड करनी है, तो ये डिस्टेंस r हो जाएगी और ये भी डिस्टेंस r हो जाएगी, मिड पॉइंट है। तो देखिए फर्स्ट इसको हम फर्स्ट वायर ले लेते हैं और इसको सेकंड। तो यहाँ पे जब magnetic field हम निकालेंगे तो फर्स्ट वायर में हम right hand rule से जब magnetic field निकालेंगे तो ये यहाँ पर magnetic field की डायरेक्शन जो होगी वो इनसाइड होगी। यूं राइट हैंड लगाएंगे तो ये magnetic field इनसाइड आ जाएगी और इस वायर ये B1 की डायरेक्शन होगी, B1 inward होगा। सेकेंड वायर के कारण magnetic field निकालेंगे तो ये magnetic field आउटवर्ड आएगी। अब दोनों की जो magnetic field का मैग्नीट्यूड होगा B1 is equal to B2 होगा क्योंकि करंट सेम है, और इसकी वैल्यू होगी mu naught I upon 2 pi r। तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इस मिड पॉइंट को हम P ले लेते हैं, तो BP की वैल्यू जो होगी वो B1 minus B2 होगी और इक्वल वैल्यू है, इनको लेस करेंगे तो magnetic field जीरो आएगी। तो इस मिड पॉइंट पे इन दोनों वायर के magnetic field की वैल्यू जीरो होगी। When a charge particle enters in a uniform magnetic field, its kinetic energy। तो देखिए पहले हम यूनिफॉर्म magnetic field लेते हैं, यहाँ पे हम इनवर्ड magnetic field ले रहे हैं, ये यूनिफॉर्म magnetic field ले रहे हैं। देखिए ये मैंने यूनिफॉर्म magnetic field ली है। अब इसमें हम एक चार्ज पार्टिकल को जब एंटर कराएंगे तो ये चार्ज पार्टिकल, अच्छा सर्किल नहीं बना, यूनिफॉर्म magnetic field में जब चार्ज पार्टिकल एंटर करेगा तो ये सर्किल बनाता है और यहाँ पर इसकी स्पीड जो होती है वो चेंज नहीं होती है क्योंकि इस पे सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा। मैग्नेटिक फोर्स FM ये सेंट्रीपिटल फोर्स का वर्क करता है, तो यहाँ पर v जो होता है वो कांस्टेंट होगा। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी निकालनी है हमको। काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू होती है हाफ mv square, और जब वेलोसिटी नहीं चेंज हो रही है तो काइनेटिक एनर्जी भी नहीं चेंज होगी, तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो कांस्टेंट हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा first, remains constant. If number of turns, area and current NAI respectively, then its magnetic moment will be। तो देखिए यहाँ पर magnetic moment बताना है, ये M से डिनोट करते हैं इसको, तो ये M is equal to होता है NIA के इक्वल, तो इसका ऑप्शन करेक्ट होगा फर्स्ट। इसके बाद देखिए cyclotron is used to accelerate, तो जो साइक्लोट्रॉन का हम यूज करते हैं वो पॉजिटिव आयन को एक्सीलरेट कराने के लिए किया जाता है, तो इसका ऑप्शन करेक्ट होगा थर्ड। अब देखिए इस क्वेश्चन में एक closely wound flat circular coil of 25 turns of wire has diameter of 10 centimeter and carries a current 4 ampere. Determine the magnetic flux density at the center of the coil. तो इसमें जो गिवन है उसको हम लिखेंगे गिवन, यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स n की वैल्यू 25 दी है और रेडियस 5 सेंटीमीटर है, तो 5 into 10 power -2 metre लिखेंगे। करंट I की वैल्यू 4 एम्पियर है। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी यानी magnetic field B यहाँ पर हमको फाइंड करना है। तो पहले तो हम एक कॉइल बना देते हैं। देखिए ये इस तरह से कॉइल दी गई है, इसमें ये करंट I है 4 एम्पियर।
इसकी रेडियस दी गई है, तो इसके सेंटर पे magnetic field निकालना है। तो इसके लिए जो formula B is equal to mu naught N I upon 2R होगा। म्यू नॉट की वैल्यू 4 पाई इंटू 10 पावर -7, एन की वैल्यू 25, आई की वैल्यू 4 अपॉन 2, स्मॉल are की वैल्यू 5 10 पावर -2। तो ये 5 इंटू 2 हो जाएगा 10 और 10 पावर -1 में एक पावर कैंसिल हो जाएगी, तो 4 पाई इंटू 10 पावर -7 और ये मल्टीप्लाई करेंगे 100 होगा और अपॉन में 10 पावर -1 बचेगी, ये ऊपर आ जाएगी पावर। तो ये 4 इंटू 3.14 इंटू 10 पावर -4 बचेगी। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4 4 जा 16 हो जाएगा, 4 1 जा 4 और 1 5 7 लिख गया था, तो यहाँ पर ये 5 होगा और 4 3 जा 12 इंटू 10 पावर -4। तो ये 1.256 इंटू 10 पावर -3 टेस्ला, ये magnetic field की वैल्यू होगी। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा third, 1.257 into 10 power -3 tesla. Current I is flowing in a conducting circular loop of radius capital R. It is kept in a magnetic field B which is perpendicular to the plane of circular loop. The magnetic force acting on the loop is। तो देखिए यहाँ पर हम एक लूप लेंगे। देखिए ये हमने लूप लिया है सर्कुलर, इसकी रेडियस जो होगी वो r होगी, ये रेडियस r दी है, इसमें ये करंट I flow कर रही है, तो इसमें मैग्नेटिक फोर्स कितना लगेगा वो फाइंड करना। तो देखिए ये लेंथ जो हो जाएगी ये 2r हो जाएगी, तो इस वायर पे जो फोर्स लगेगा, यहाँ पर magnetic field यदि अगर हम इन साइड लें तो ये मैग्नेटिक फोर्स अपवर्ड लगेगा या फिर हम, और इसकी वैल्यू होती है I B और ये L की वैल्यू 2r, और इस वायर पे जो फोर्स लगेगा करंट इस डायरेक्शन में है तो ये फोर्स हो जाएगा FM I B into 2R। अब देखिए जो फोर्स है वो अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, तो यहाँ पर नेट फोर्स जो हो जाएगा एफ नेट, ये जीरो हो जाएगा, दोनों कैंसिल करेंगे तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा third. Each charge particle is moving in the direction of magnetic field, the magnetic force acting on the particle. तो देखिए जो फार्मूला होता है फोर्स या एम, जब कोई चार्ज पार्टिकल magnetic field में मूव करता है तो ये QVV sine theta force लगता है। अब इसमें देखिए कुछ वैल्यू हमको गिवन है, उनको लिख देते हैं। ये थीटा जो एंगल है, चार्ज पार्टिकल जो है वो magnetic field की डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो थीटा की वैल्यू 0 डिग्री है और FM हमको फाइंड करना था। तो अब इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये QVV sine theta की वैल्यू थीटा 0 डिग्री है, तो साइन 0 की वैल्यू 0 होगी, तो जो मैग्नेटिक फोर्स आएगा FM ये हो जाएगा 0। Magnetic field lines produced by a bar magnet cuts each other. तो देखिए जो magnetic field लाइंस और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन होती हैं ये कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करती, तो never intersect to each other होगा, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा fourth. Pi ampere current is flowing long straight wire, due to this a field into 10⁻⁵ Tesla produced, then distance of the point from the axis of the wire is। तो देखिए इसमें क्वेश्चन में जो गिवन है, ये गिवन है आई की वैल्यू ये पाई एम्पियर दी है और यहाँ पर magnetic field B की वैल्यू 5 into 10⁻⁵ Tesla दी है। और ये ज़्यादा ही लिख गया, इसको इरेज कर देते हैं। और इसमें डिस्टेंस are find करना है जहां पर ये magnetic field प्रोड्यूस होगी, तो इसमें फार्मूला हम लगाएंगे B is equal to mu naught I upon 2 pi r। तो B की वैल्यू है 5 into 10⁻⁵, mu naught I की वैल्यू पाई है अपॉन 2 पाई इंटू are. ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, आर निकालना है तो ये हो जाएगा mu naught upon 2 into 5 into 10 power -5, तो ये हो जाएगा mu naught into 10 power 5 divided by 10, तो ये पावर एक इसमें कम हो जाएगी, तो जो r की वैल्यू आएगी ये r is equal to हो जाएगा 10 पावर 4 म्यू नॉट, और ये यूनिट मीटर में आएगी, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा first. The unit of magnetic moment will be, तो जो magnetic moment होता है m, ये m is equal to NIA होता है, तो यहाँ पर I current की यूनिट होती है एम्पियर और एरिया की मीटर स्क्वायर, तो इसका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो सेकेंड करेक्ट हो जाएगा, एम्पियर मीटर स्क्वायर। देखिए इस क्वेश्चन में at any place horizontal and vertical component of earth magnetic field are equal, then angle of dip at that place. तो देखिए इस क्वेश्चन में जो गिवन है ये given horizontal component of magnetic field is equal to vertical component, तो यहाँ पर एंगल ऑफ डिप निकालना है, तो एंगल ऑफ डिप के लिए यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करेंगे, ये tan theta is equal to vertical component divided by BH, BV by BH। तो यहाँ पर ये दोनों इक्वल हैं, तो ये हो जाएगा B B और यहाँ पर BH की जगह पर भी BV लिख सकते हैं, इक्वल है, कैंसिल हो गए, डिवाइड होके 1 आ गया। तो ये वैल्यू होती है tan में tan 45 degree की, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू एंगल ऑफ डिप आ जाएगा 45 डिग्री, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा second. Value of earth's magnetic field at any point is 7 into 10 power -5 weber per meter square. This field is neutralized by field which is produced at the center of a current carrying loop of radius 5 centimeter. The current in the loop. तो देखिए इस क्वेश्चन में दिया है किसी पॉइंट अर्थ की जो magnetic field है वो 7 into 10 power -5 weber per meter square है, तो गिवन है, इसको हम लिखते हैं given magnetic field of earth ये वैल्यू दी है 7 into 10 power -5 weber per metre square. अब यहाँ पर एक करंट कैरिंग लूप है जिसकी रेडियस are की वैल्यू 5 सेंटीमीटर दी, इसको मीटर में चेंज कर देते हैं। करंट लूप में कितनी होगी वो हमको फाइंड करना है। तो देखिए फार्मूला हम करंट कैरिंग लूप का निकालेंगे। ये magnetic field जो करंट कैरिंग लूप है उसकी magnetic field के इक्वल होगा, और करंट कैरिंग लूप के सेंटर पे जो magnetic field होती है इसका फार्मूला होता है mu naught I upon 2r। R की वैल्यू है 5 into 10 power -2, तो B की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे 7 into 10 power -5। Mu naught की वैल्यू पुट करेंगे तो 4 पाई इंटू 10 पावर -7, आई की वैल्यू फाइंड करना है अपॉन 2 इंटू are की वैल्यू 5 इंटू 10 पावर -2। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 5 इंटू 10 हो जाएगा, तो 10 पावर -1 बचेगा, और तो ये 7 इंटू 10 पावर -5 इसमें हम डिवाइड करेंगे, ये यहाँ पर 10 पावर -1 से यहाँ पर एक पावर कैंसिल हो जाएगी, तो ये 10 पावर -6 बचेगा यहाँ पर। तो ये 4 पाई से यहाँ डिवाइड करेंगे इंटू 10 पावर -6, ये आई की वैल्यू आ गई। अब इसको सॉल्व करें तो 10 पावर 6 ऊपर जाएगी तो प्लस की हो जाएगी, तो ये I is equal to आ जाएगा 70 डिवाइडेड बाई 4 पाई, और यहाँ पर 4 पाई की वैल्यू पुट कर दें 70 डिवाइडेड बाई 4 इंटू 3.14। तो इससे जब हम डिवाइड करेंगे 70 में तो ये वैल्यू आ जाएगी 5.6 एम्पियर। तो यहाँ से जो करंट की वैल्यू आई है I is equal to 5.6 ampere आ गई वैल्यू। तो इससे जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। A coil of one loop is made by a wire of length L and thereafter a coil of two loops is made by same wire. The ratio of magnetic field at the centers of coil respectively. तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो गिवन है उसको लिख लेते हैं।
ये L length जो है ये लूप के सरकमफ्रेंस के इक्वल होगी, तो ये 2 पाई are हो जाएगा। तो यहाँ से r की वैल्यू L upon 2 पाई के इक्वल होगी। अब यहाँ पर जब दो लूप बना देंगे तो ये L is equal to दो लूप की सरकमफ्रेंस हो जाएगी 4 पाई और इसकी रेडियस r dash होगी, तो ये r dash की वैल्यू आएगी L upon 4 पाई के इक्वल। अब जो क्वेश्चन में कह रहा है magnetic field का हम फार्मूला लगाएंगे, B ये होता है mu naught N I upon 2 R loop के सेंटर पे। तो फर्स्ट के लिए इसको हम B1 लिख लेते हैं, तो यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स एक है, तो ये हो जाएगा mu naught I upon 2 R की वैल्यू L upon 2 पाई, तो 2 पाई ऊपर चला जाएगा। और सेकेंड में magnetic field B2 होगी, ये म्यू नॉट N की वैल्यू 2 है और I की वैल्यू I होगी अपॉन 2 R की वैल्यू L upon 4 पाई है, तो 4 पाई ऊपर जाएगा। अब इनका रेशियो फाइंड करना है, तो B1 B2 ये हम डिवाइड कर देते तो 2L से 2L cancel हो जाएगा, म्यू नॉट I से ये म्यू नॉट I cancel हो जाएगा, पाई से पाई और ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा ऊपर 1 और ये 4 बचा है, तो इसका ये 1 अपॉन 4 B1 upon B2 की जो वैल्यू आई है ये 1 अपॉन 4 आई है, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 1:4, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। Charge Q moves in a region where electric field and magnetic field both exist, then force on it. तो देखिए जब कोई चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड और magnetic field जहाँ पे दोनों फील्ड प्रेजेंट होती वहां से मूव करेगा, ये मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड ली है और ये इस तरह से magnetic field लेते हैं, तो जब दोनों फील्ड प्रेजेंट होंगी वहां पे जब कोई चार्ज पार्टिकल मूव करेगा ऐसे रीजन में, ये magnetic field वेक्टर भी है और यहाँ पर ये चार्ज हम मूव करा रहे हैं v velocity से, तो ये जब चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड और magnetic field दोनों में मूव करेगा तो जो फोर्स लगेगा F, ये हो जाएगा Q into vector E plus magnetic force हो जाएगा Q vector V cross vector B, तो यार ये फोर्स लगेगा, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सेकंड। इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों फोर्स लगेंगे।
At a certain place, the horizontal component B naught and vertical component V naught of the Earth's magnetic fields are equal in magnitude. The total field at that place will be. तो देखिए इस क्वेश्चन में गिवन है, given V naught is equal to ये V naught के, यानी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो magnetic field के वो इक्वल हैं। तो टोटल magnetic field अर्थ की जो होगी ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, तो BE की वैल्यू हो जाएगी under root BH square BV square, और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इक्वल हैं तो इसको हम B naught square plus B naught square लिख सकते हैं, और यहाँ पर B naught common हो जाएगा और ये अंडर रूट के अंदर 1 प्लस 1 2 हो जाएगा, तो ये अर्थ की magnetic field आ जाएगी B naught root 2। तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा fourth. An electric field E and a magnetic field B applied on a proton which moves with velocity v, it goes undeflected through the region. तो देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड और magnetic field ये x, y और z plane z axis हम लेते हैं, तो यहाँ पर एक डायरेक्शन में हम इलेक्ट्रिक फील्ड को लेते हैं, तो ये हमने y direction में इलेक्ट्रिक फील्ड ले ली। तो यहाँ पे हम प्रोटॉन को जब रखेंगे तो इस पे प्लस ई चार्ज होता है, तो इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा अपवर्ड, ये F E की डायरेक्शन होगी। अब इस पे मैग्नेटिक फोर्स इसके अपोजिट लगे, तो magnetic field और वेलोसिटी किधर रखेंगे, तो देखिए अब इसके लिए मैग्नेटिक फोर्स लगना चाहिए डाउनवर्ड, तो डाउनवर्ड जब मैग्नेटिक फोर्स होगा ये FM होगा। अब इसके लिए वेलोसिटी इसकी इस डायरेक्शन में होगी x component के लॉन्ग। अब देखिए यहाँ पर हम इसमें वेलोसिटी की ये डायरेक्शन लेंगे, तो अब फोर्स डाउनवर्ड हो तो इसके लिए जो magnetic field है एक्सिस के लॉन्ग यदि अगर होगी, ये magnetic field होगी, तो उस कंडीशन में FM downward लगेगा। देखिए एक्स एक्सिस के लॉन्ग वेलोसिटी और ये जेड एक्सिस के लॉन्ग magnetic field, तो ये मैग्नेटिक फोर्स माइनस वाई में हो जाएगा FM। तो इस कंडीशन में जो FE होगा वो FM के इक्वल हो जाएगा, तो FE equal to FM, तो ये QE Q into E is equal to Q V V के हो जाएगा। Q से Q cancel हो जाएगा, तो यहाँ से वेलोसिटी की वैल्यू E by V के इक्वल होगी। अब देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड, magnetic field और वेलोसिटी ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, यानी E, B and V all three mutually perpendicular to each other, और जो वेलोसिटी होगी वो E by we के इक्वल होगी। An electron moves with velocity v in uniform transverse magnetic field B on circular path of radius r, then E by m for it is। देखिए यहाँ पर हम फार्मूला अप्लाई करेंगे, R equal to mv upon QV। तो यहाँ पर r की जगह रेडियस r ही रहेगी, स्मॉल r, और m की जगह m रहेगा, E v की जगह v और q की वैल्यू E हो जाएगी। तो यहाँ पर E by m हमको फाइंड करना है, तो इसको पलट देंगे, ये E B upon M V होगा और ये स्मॉल r। तो E by m निकालने के लिए इस v को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आर वी अपॉन ये b को डिवाइड करेंगे कैपिटल V, तो ये value V R upon capital V के इक्वल हो जाएगा। तो ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। When direct current passes through a spring then it, तो देखिए जब डायरेक्ट करंट को हम स्प्रिंग से पास करेंगे तो पहले हम स्प्रिंग ड्रॉ करते हैं। तो ये हमने स्प्रिंग ड्रॉ की इस तरह से। अब इसमें डीसी करंट को हम पास कराएंगे, तो ये मैंने इसमें करंट ले ली डीसी। तो जब करंट इस तरह से लेंगे तो इधर ये साउथ नॉर्थ, ये साउथ नॉर्थ पोल बनेंगे, तो ये सभी ये साउथ नॉर्थ को अट्रैक्ट करेगा। तो इसी तरह से इसमें साउथ नॉर्थ बनेंगे और सभी ये नॉर्थ और साउथ एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। जब अट्रैक्ट करेंगे तो ये जो स्प्रिंग है वो कंप्रेस हो जाएगी, तो कंप्रेस होगी यानी ये कॉन्ट्रैक्ट होगी। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, contracts. When alternating current passes through a spring then it, तो देखिए जब अल्टरनेटिंग करंट पास करेंगे हम स्प्रिंग से, तो पहले हम एक स्प्रिंग ड्रॉ करते हैं। तो ये मैंने स्प्रिंग ली है, तो अब इससे हम अल्टरनेटिंग करंट पास कराएंगे। तो ये मैंने करंट इसमें ले ली आई, तो ये साउथ नॉर्थ पोल इस तरह से इसमें बन जाएंगे।
तो ये साउथ नॉर्थ, ये नॉर्थ है इधर, ये साउथ, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे तो स्प्रिंग कंप्रेस होगी। लेकिन जैसे ही इसमें अल्टरनेटिंग करंट में जब करंट रिवर्स होगी तो ये नॉर्थ साउथ में कन्वर्ट होगा, साउथ नॉर्थ में, तो ये एकदम से एक दूसरे को रिपेल करेंगे। देखिए ये नॉर्थ किस में कन्वर्ट हो जाएगा, साउथ में, और ये नॉर्थ साउथ नॉर्थ में। तो ये क्या होगा, अब ये साउथ है यहाँ पर, तो इनमें एकदम से रिपल्सन आएगा। एकदम से जब चेंज होंगे तो ये एक दूसरे को यहाँ पर रिपेल करेंगे, तो एक्सपेंड होंगे। फिर जब करंट की डायरेक्शन चेंज होगी फिर तो इस तरह से ये ऑसिलेट करते हैं, कंप्रेशन होगा, एक्सपेंशन होगा, तो ये ऑसिलेशन प्रोड्यूस करेंगे।